नमस्कार मिभाग किश्री एक स्वतंत्र गनराज जिबनने और देश में कानूं का राज स्ताप्रित करने के लिए 26 नहंबर 1950 को भारती सविदान सभादवरा इसे अपनाया किया और 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था इसे लागू करने के लिए 26 जनवरी कीतिती को इसलिए चुना किया था क्योंकि 1930 में इसी दिन भारतीय राष्टिय कॉंग्रेस ने भारत को पुनस्वराच घोशित किया था इस दिन हर भातिय अपने देश के लिए प्रान देने वाले अमर सपुतों को श्रधान चली अरपित करते हैं गंदरंतर दिवस की बुर्वस संध्या पर राष्ट्रपती राष्ट के नाम संतिश्टिते हैं स्कूलों, कॉलेजों आधी में कई कारिक्रम आईजित की जाते हैं भारत के राष्ट्रपती दिल्ली के राजपत पर भारतिय द्वच पहराते हैं राज़तानी दिल्ली में बहुत सारी आकशक और मनमहोग कारिक्रम आज़ित के जाते हैं। दिल्ली को अच्छे तरह सजाए जाता है। करते विपत पर बड़ी धुमधाम से परेड निकलती हैं जिसमें विभिन प्रदिशों और सरकारी विभागों की जाक्या होती हैं। देश के कोने कोने से लोग दिल्ली में 26 जनवरी की परेड देखने आते हैं। बातिय सेना अस्त्रशेस्त्रों का प्रदर्शन होता है। दिवस मनानी का मुख्य उद्देश हैं कि 26 जनवरी 1950 को पूरे 2 साल 11 महिने और 38 दिन लगा कर बना गया सविधान। लागों क्या गया था और हमारे देश भारत को पूर्ण गंतंत्र खोशित क्या गया। सन 1929 के दिसंबर में लाहोर में भारतिय राष्टिय कॉंग्रिस का अधिवेशन पंडी जवारला नेरु की अधिशिता में हुआ। जिसमें प्रस्ता पारित कर इस बात की खोशना की कई कि यदि अंग्रेज सरकार 26 जनवरी 1930 तक भारत को स्वारत योप निवेश का पर प्रदान में कड़ी की जिसके तहट भारत प्रिटिस सामराचे में ही स्वशासित एकाई बन जाने उस दिन भारत की पूर्न स्वतंत्र स्वतंत्रता प्राक्ति होने तक 26 जनवरी स्वतंत्रता दिवस के रूप में मना जा रहा है इसके 50 स्वतंत्रता प्राक्ति के वास्तविक दिन 15 अकस को भारत के स्वतंत्रता दिवस के रूप में स्विकाग गया बारत के स्वतंत्रता हो जाने के बाद सविदान सभा की खो सर्दार वल्लब भाहिर पटेल, मौलाना अब्दिलकलाम आजाद आधी इस सभा की प्रमुख सदस्यति, सम्विधान निर्मान में कुल बाइस समितिया थी, जिसमें प्रारूप समिति याने ड्राफ्टिंग कमिटी सबसे प्रमुख एवं मात्वपुर्नस समिति थी और इस स 11 बहां, अठ्रा दिन में भारती समविधान का निर्मान किया और समविधान सभा की अदिक्षर डॉक्टर राजेंटर पसाथ को 26 नौहंबर 1950 को भारत का समविधान सुपोर्ट किया, इसलिए 26 नौहंबर दिवस को भारत में समविधान दिवस के रुप में प्रतिवश मना जाता है सविदान सभानी सविदान निर्मार के समय कुल 114 दिन बैठक की इसकी बैठकों भी प्रेज और जनता को भाग लेने की स्वतंत्रता थी अनिक सुधारों और बदलाओं के बाद सभा के 24 सदस्यों ने 24 जन्वरी 1950 को सविदान की दो हस्तलिकित कौपियों पर हस्ताक्षर के इसके दो दिन बाद सभिदान 26 जन्वरी को यह देश भर में लागों हो गया 26 जन्वरी का महत्वब बनाय रखने के लिए इसी दिन सभिदान निर्मात्री सफा कॉंस्टिट्वेंट असे ब्रिश्भक्तों के बलिदान के बाद अंग्रीजों की दास्ता यानिंग्रीजों की श्यासन से मुक्त वाता है इसके पाद 26 जन्वरी से खड़े होकर राष्ट्रगान काया जाता है फिर राष्ट्य द्वर्श तीरंग आपको सलामी दिजाती हैं गंत्रंत्र दिवस को पुरे देश में विशेश रूप से भारत की राष्टानी दिली में बहुत उस्साह के साथ मना जाता है इस अउसर के महत्व को चिन्नित करने के लिए हर साल राष्टपत पर एक भव्य परेड इंडिया गेट से राष्ट्रपती भवन तक राष्टानी नई दिली में आईजित की जाती हैं इस भव्य परेड में भातिय सेना के विभिन्न रेजिमेंड वायूसेना नौसेना आधि सबी भाग लेते हैं इस समारों में भाग लेने के लिए देष के सबी हिस्सों से राष्टे कैडेट को और विभिन्न विद्यालों से बच्चे आते हैं समारों में भाग लेना एक समान की बात होती है। पारेट प्रारों करते वे प्रधानमत्री राजपत की एक छोड़ पर इंडिया केट पर सीद अमर जवान जोती पर पुछप्रमाला अर्पित करते हैं। इसके बाद शहीद सैनिकों के स्मूति में दो मिनिट मौन रखा जात है। यह देश के संप्रभुता की रक्षा के लिए लड़े युथ वस्वत्म्रता आंग्डुलें में देश के लिए बलिदान देने पाले शहीदों की मलिदान का एक स्मार रखे। इसके बाद प्रधानमत्री अन्यव्यक्तियों के साथ राजपत पर सेथ मंच दगाते है राजपती बाद में आउसर की मुख्य अतिती के साथ आते हैं। परेड में विविन राज्यों की प्रधर्शनी पी होती है। परेड और जुलुस राष्ट्य टेलिविजन पर प्रसारित होता है और देश की हर कोने में करूडु दर्श्यकों की दवारा देखा चाता है। 2014 में भारत के 12 तरवे गंतंत्र दिवस के अउसर पर माराश्टी सरकार के प्रोटोकॉल विभाग ने पहली बार मुंबे के मरीन ड्राइफ पर परेड आई जित की जैसे हर वर्ष नई दिल्ले में राश्पत में होती है